दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं रासायनिक विज्ञान के 35 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स दोस्तों, जो कि 100% परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना और 35 में से कितना स्कोर रहता है अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, रसायनों का राजा किसे कहा जाता है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में अभी बताना है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको पेंसिलों में प्रयुक्त किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा भाई? बिल्कुल सही आंसर रहेगा ग्रेफाइट को, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। दूसरा क्वेश्चन है, किस तत्व को रसायन विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है? दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हाइड्रोजन को, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। तीसरा क्वेश्चन है, कांसा यानी कि ब्रॉन्ज किसका मिश्रण होता है? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा तांबा एवं टिन का, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर है, बेकिंग सोडा यानी कि खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र है। दोस्तों, राइट आंसर रहेगा N A H C O three, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा B right answer, question number four का सही उत्तर। पांचवा क्वेश्चन है, प्याज लहसुन में गंध किस तत्व की उपस्थिति के कारण होती है? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा पोटेशियम की उपस्थिति के कारण, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। प्यारे दोस्तों, 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, इस PDF में आपको सभी सब्जेक्ट मिलते हैं। अब इसके साथ में एक और PDF हमने बढ़ा दी है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण PDF है, जिसकी डिमांड भी बच्चों की तरफ से बहुत ज़्यादा थी। देखिए, ये सारे सब्जेक्ट तो इसमें मिलेंगे ही, स्टैटिक जीके की PDF भी आपको फ्री मिलने वाली है। साथ ही साथ 2023 के 6 महीनों की करंट अफेयर जो कि अपडेटेड करंट अफेयर रहेगी, बहुत ही महत्वपूर्ण, वो PDF भी आपको बिल्कुल इसी PDF में फ्री दी जाएगी। दोस्तों, PDF के प्राइस वही हैं और चीज़ें इसमें बढ़ती हुई जा रही हैं और ये ऑफर बहुत ही लिमिटेड समय के लिए, क्योंकि इस PDF के प्राइस भी हम बढ़ाएंगे। तो अगर आपने PDF नहीं ली है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF ले सकते हैं, या फिर हमारे इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी आप इस PDF को मंगा सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर नीचे की साइड आपको हर एक पेज पर लिखा हुआ मिल जाएगा। छठा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो फ्लोरीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा छठे क्वेश्चन का सही उत्तर।
दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, बायोगैस संयंत्र से निष्कासित निम्नलिखित में से कौन सी गैस ईंधन गैस के रूप में उपयोग में आती है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मीथेन, यानी कि डी राइट आंसर। तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। आठवां क्वेश्चन है, परम शून्य ताप का मान कितना होता है? तो परम शून्य ताप का मान दोस्तों कितना होता है? तो right answer is minus two seventy three degree Celsius. तो आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बी रहेगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नांकित में से कौन हाइड्रोजन का समस्थानिक यानी कि आइसोटोप नहीं है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा ड्रेसियम, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा। नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था। दोस्तों राइट आंसर रहेगा एडवर्ड टेलर द्वारा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? और वीडियो अच्छी लग रही है, क्वेश्चंस का लेवल अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। काफ़ी मोटिवेट करते हैं आप लोग जब ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते हैं, शेयर करते हैं अपने दोस्तों के साथ में। दोस्तों राइट आंसर रहेगा जॉन डाल्टन, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है? तो राइट आंसर रहेगा हाइड्रोजन सल्फाइड के आ, में दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, एक्वारेजिया आयतन में थ्री रेशो वन के अनुपात में निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा सांद्रा एच सी एल और सांद्रा एच एन ओ थ्री, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा तेरहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, हीरा और ग्रेफाइट किसके अपरूप है? राइट आंसर रहेगा कार्बन के, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, फ्यूज तार किससे बनती है? देखिए टीन और सीसा की मिश्र धातु से। तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा, ये आपको याद रखना है। सोलहवां क्वेश्चन है, कार्बन का शुद्ध रूप क्या है?
दोस्तों कार्बन का शुद्ध रूप है हीरा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा। सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? तो हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? तो राइट आंसर रहेगा कैवेंडिश ने, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों अट्ठारहवां क्वेश्चन है, पीतल में कौन-कौन सी धातुएँ होती है? और अगर आप लोग टॉपिक वाइज पूरा साइंस या पूरा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी अलग-अलग सारे पढ़ना चाहते हैं, या आप हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, टॉपिक वाइज सारी वीडियोस देखना चाहते हैं फ्री में, तो मैं आपको एक तरीका बता देता हूँ। आप यूट्यूब पर सर्च करना Only Top Study, और मान लीजिए साइंस की सारी वीडियोस देखना है तो साइंस प्लेलिस्ट आपको पूरा सर्च करना है, only top study science playlist, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। ऐसे ही हिस्ट्री की, पॉलिटी की, ज्योग्राफी की सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। वैसे मैंने सभी प्लेलिस्ट के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए हैं, वहाँ से भी देख सकते हैं। अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तांबा और जस्ता दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वह वैज्ञानिक जिसने रेडियम की खोज की, तो राइट आंसर रहेगा मैडम क्यूरी ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बीसवां क्वेश्चन है, धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? N A two C O three, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, सबसे भारी धातु कौन सी है? दोस्तों सबसे भारी धातु है ऑस्मियम, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा इक्कीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण फैलाता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा हाइड्रोजन, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा बाईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तेईसवां क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टरों में विमंदक और प्रशांतिक दोनों की तरह प्रयुक्त होने वाला पदार्थ है। दोस्तों भारी जल इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि B is the right answer. नाभिकीय संयंत्रों में ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है, तो राइट आंसर रहेगा विमंदक के रूप में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा चौबीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, किसी गैस को दबाने या संपीड़ित करने पर क्या होगा? तो दाब तथा तापमान दोनों बढ़ते हैं, तो राइट आंसर सी रहेगा पच्चीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये याद रखना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी?
हेनरी बेकुरल ने दोस्तों, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर, ये भी याद रखना है। दोस्तों सत्ताईसवां क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो राइट आंसर रहेगा अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर। तो राइट आंसर डी रहेगा सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, रक्त का पीएच मान कितना होता है? रक्त का पीएच मान दोस्तों 7.4 होता है, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। परम शून्य ताप यानी कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर है। सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभवतः ताप हो सकता है ये, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, रसायनों का राजा किसे कहा जाता है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल को दोस्तों रसायनों का राजा कहा जाता है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑक्सीजन, यानी कि D right answer. Gun powder किस मिश्रण से बनता है? तो गन पाउडर दोस्तों किस मिश्रण से बनता है? तो right answer is charcoal, sulphur एवं पोटेशियम नाइट्रेट, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। रक्त रसाव को रोकने के लिए आमतौर पर किस एल्युमिनियम लवण का प्रयोग किया जाता है? पोटास एलम का दोस्तों, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। सोडियम को किसमें डुबोकर रखा जाता है? सोडियम को किसमें डुबोकर रखा जाता है दोस्तों? राइट आंसर रहेगा मिट्टी के तेल में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा चौंतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। पैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित जीवाश्म ईंधनों में से कौन स्वच्छतम ईंधन है? तो प्राकृतिक गैस दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि पैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज डी, ये भी आपको याद रखना है। तो ये तो थे हमारे पैंतीस क्वेश्चन आंसर्स। अब अभी आपके लिए जो टेस्ट क्वेश्चन है इसका आंसर सभी को बताना है। हाइड्रोजन की खोज किसने की थी, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अभी हमने इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन को कवर किया था इसी वीडियो में।
दोस्तों Only Top Study App को download नहीं किया तो ऐप download करिए, 5 स्टार की रेटिंग भी करिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से कई फ्री PDF मिल जाएगी और डेली करंट अफेयर की PDF तो यहाँ से आपको डेली मिली जाएगी। और जो हमारी अभी 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF है दोस्तों, ये मिलेगी हमारी वेबसाइट onlytopstudy.com या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके PDF मिल जाएगी। 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF पे बहुत ही ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है, 70% का तो ऑफ चल ही रहा है, ऊपर से अभी एक PDF और फ्री मिल रही है स्टैटिक जीके से अलावा, यानी कि स्टैटिक जीके की PDF भी फ्री और इसके साथ में करंट अफेयर भी फ्री, और ये सारे सब्जेक्ट तो आपको मिलेंगे ही। तो आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं जिसमें ये सब्जेक्ट पूछे जा सकते हैं, जिसमें history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK पूछे जा सकते हैं, तो आप इस PDF को लीजिए और कुछ भी अलग से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।